न्यूजीलैंड के खिलाफ पहले टेस्ट मैच में 7 विकेट और 42 रन बनाकर अपने डेब्यू मैच में धमाल मचाने वाले ओली रॉबिन्सन को इंग्लैंड और वेल्स क्रिकेट बोर्ड ने इंटरनेशनल क्रिकेट से सस्पेंड कर दिया है। उनके सस्पेंड होने की वजह उनके कुछ पुराने ट्वीट बने जिसमें उन्होंने लिंगभेद और नस्लवाद के मुद्दों पर टिप्पणी की थी। ECB ने जांच के रिजल्ट आने तक उन्हें इंटरनेशनल क्रिकेट से सस्पेंड कर दिया है। हालांकि रॉबिन्सन ने अपनी इस गलती पर माफी मांग ली थी। अपने पुराने ट्वीट्स वायरल होने के बाद रॉबिन्सन ने माफी मांगते हुए कहा कि मैं शर्मिंदा हूं अपने अश्लील और नस्लीय कमेंट के लिए जो मैंने ट्विटर पर आज से आठ साल पहले शेयर किया था और वो आज सबके सामने आ रहा है। वे इस तरह की हरकत के लिए माफी मांगते हैं और इस तरह कमेंट करने के लिए बेहद शर्मिंदा हैं। ये ट्वीट तब किए थे जब वो अपनी जिंदगी के बुरे दौर से गुजर रहे थे, क्योंकि इंग्लिश काउंटी यॉर्कशायर ने उनके शुरुआती दिनों में बाहर कर दिया था। न्यूजीलैंड के खिलाफ पहला मैच ड्रॉ खेलने के बाद इंग्लैंड के कप्तान जो रूट ने रॉबिन्सन के बारे में कहा कि उन्होंने बल्ले से अच्छा योगदान दिया है, गेंद के साथ उनका प्रदर्शन शानदार था, उन्होंने हाई लेवल की स्किल्स दिखाई है और उन्हें निश्चित रूप से वो खेल मिला है जो टेस्ट क्रिकेट में सफल हो सकता है। लेकिन जहां तक मैदान के बाहर हुई चीजों का सवाल है, यह हमारे खेल के भीतर स्वीकार्य नहीं है। हम सभी यह जानते हैं, उन्होंने सीधे ड्रेसिंग रूम में बताया। उस समय से उन्होंने बहुत पछतावा दिखाया। आप देख सकते हैं कि वो समूह और टीम के आसपास कैसे रहा है।